दांत में दर्द होना एक शुरुआती लक्षण है। जिस अवस्था में हमारे दांत खराब हो रहे होते हैं तो वो हमें एक संकेत देते हैं कि उन्हें कि वो परेशानी में है, और ये परेशानी किसी को भी हो सकती है। और इसमें और भी कई लक्षण शामिल हैं, जैसे कि हमारे मसूड़े से खून आना, कई बार दांतों में खाना खाना फंसना, दांतों में sensitivity या संवेदनशीलता बढ़ जाना। ये सभी लक्षण दर्द के साथ या उसके बिना भी हो सकते हैं। हमारे दांतों में कई बार केरीज होने की संभावना अधिक होती है। जो लोग जो लोग प्रायः अधिकांश लोग मीठा खाते हैं, जैसे कि चॉकलेट है, टॉफ़ीज़ हैं, जैगरी है या गुड़ है, ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल जो लोग ज़्यादा करते हैं उन लोगों के दांतों में डेंटल केरीज होने की संभावना रहती है और इसके कारण दांत की परत वहाँ वहाँ से हट जाती है और ऐसे दांत दर्द का कारण बनते हैं। इसके अलावा जो लोग ठीक से नियमित रूप से ब्रश नहीं करते उनके दांतों में भी कैलकुलस या प्लाक जमा होने से उनके दांतों में दर्द हो सकता है या संवेदनशीलता आ सकती है। कि कई बार दांत में फ्रैक्चर हो जाए या दांत टूट जाए कुछ कठोर पदार्थ खाने से तो भी दर्द हो सकता है। दांत में दर्द हो तो हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए, लेकिन मैं आपसे ये कहूँगा कि दांत में दर्द ना हो इसके पहले ही हमें चिकित्सक के पास जाना चाहिए, क्योंकि जैसा कि हम सब जानते हैं कि हम अपनी आंखों से अपने मुंह के अंदर नहीं देख सकते, इसलिए एक दंत चिकित्सक हमारे लिए ये प्रक्रिया कर सकता है और नियमित रूप से छः महीने के अंदर हमें दंत चिकित्सक से एक बार अवश्य मिलना चाहिए ताकि वो हमें हमारी शुरुआती परेशानियों से अवगत करा सके और उनका उपचार उचित समय पर प्रारंभ कर सके। छोटे बच्चों में प्रायः हमने देखा है कि कई बार दूध के दांत होते हैं, कुछ उनके पक्के दांत होते हैं, क्योंकि सभी दांत एक साथ नहीं निकलते, इसलिए उनमें कई बार टीथिंग पेन होता है या कई बार गलत चीज़ों के खान पान से, जैसे कि बहुत ज़्यादा स्टिकी शुगर्स के यूज़ से, जिसमें कि टॉफ़ियाँ हैं, चॉकलेट हैं, इनके इस्तेमाल से बच्चों के दांत जो जो कि दूध के दांत होते हैं वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं और दर्द का कारण उत्पन्न हो जाता है, दर्द उत्पन्न हो जाता है। तो इस तरह के आ, आ, बच्चों को दंत चिकित्सक के पास जाकर अपना इलाज अवश्य कराना चाहिए। अकल दाढ़ एक आ, हमारे मुंह में एक आखिरी दांत, जिसे हम विजडम टीथ भी कहते हैं। जैसे कि हमारे मुंह में आ, कई मोलर टीथ होते हैं, फर्स्ट मोलर, सेकंड मोलर और थर्ड मोलर। थर्ड मोलर को हम आमतौर पे विजडम टीथ कहते हैं और ये विजडम टीथ जो होता है ये कई बार विभिन्न अवस्थाओं में निकलता है और टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है। तो ऐसे दांत में नियमित तौर से खाना फंसने की दिक्कतें आती हैं और जो हम अपने ब्रश से सफाई नहीं कर सकते हैं, ऐसे दांत को दंत चिकित्सक कई बार निकालने की सलाह देते हैं अगर उसमें किसी भी तरह का उपचार संभव नहीं है तो।
दांत में दर्द होने के कई सारे कारण हैं, तो उसी के अनुसार उसका उपचार भी है। जैसे कई बार जब दांतों में शुरुआती लक्षण आते हैं, जैसे कि दांतों में खाना फंस जाना, जब खाना फंसने लगता है तो उसी समय अगर हम दंत चिकित्सक से संपर्क कर उसमें रिस्टोरेशन करवा लें या फिलिंग करवा लें तो हम एक अर्ली स्टेज में इस ऐसे इन्फेक्शन से बच सकते हैं। इसके बाद अगर इस अवस्था में फिलिंग नहीं की गई या रिस्टोरेशन नहीं किया गया तो ये समस्या आगे बढ़ती है और एक ज़्यादा जगह दांत के बीच में बन जाती है, जिससे कि मरीज को या किसी भी या किसी को sensitivity मीन्स ठंडा गर्म पानी लगना या चाय लगना या ऐसे पदार्थ जो हाई टेम्परेचर पे यूज़ लोग करते हैं जैसे कि चाय, तो इन चीज़ों के इस्तेमाल में उसको sensitivity होती है। ये कई बार दर्द में तब्दील हो जाती है और ऐसी अवस्था में भी दांत का फिर हमें रूट कैनाल ट्रीटमेंट करना पड़ सकता है या उसकी एक कैपिंग करनी पड़ सकती है जैसी आवश्यकता हो। कई बार हम इसको भी ओवरलुक कर जाते हैं और ये अवस्थाएं और आगे बढ़ जाती हैं जिसमें कि दांत का इनेमल, डेंटिन और ये पल्प तक पहुंच जाती है। पल्प तक पहुंचने के बाद दांतों में असहनीय दर्द उत्पन्न होता है और इस अवस्था में फिर दांत की नसों का उपचार या रूट कैनाल ट्रीटमेंट आवश्यक हो जाता है। तो ये तो हो गई दांतों की परत से नुकसान पहुंचने से होने वाले रोग और उनके उपचार। इसके अलावा विजडम टीथ में दिक्कत आए, दर्द हो तो उसको निकलवाना चाहिए। इसके अलावा दांतों में जिन जिन लोगों को पायरे की समस्याएं हैं, जिसमें कि हमारे मसूड़ों से खून आता है या दांतों में खाना फंसने की समस्या उत्पन्न हो जाती है, दांतों के बीच में जगह हो जाती है, ऐसे लोगों को भी नियमित रूप से दांतों की सफाई करवानी चाहिए, जो कि हमारे विभाग में वे मशीन द्वारा की जाती है। और कई बार दांतों में चोट लग जाने से भी दांतों में दर्द होता है, जिसका कि एक्सरे लेकर के हम लोग उपचार करते हैं और उसमें हमें आरसीटी या दांत की नसों का उपचार करना पड़ सकता है। Dant Dard se बचने के लिए सबसे पहले मैं आपसे कहूँगा कि नियमित रूप से कम से कम दो बार ब्रश करें, एक बार सुबह और एक बार रात में सोने से पहले। सोने से पहले ब्रश करना ज़्यादा इम्पोर्टेंट माना गया है। हम में से जिन लोगों को दांत में खाना फंसने की समस्याएं हैं उन लोगों को हम, हम लोग एडवाइस करते हैं कि फ्लॉस करें। फ्लॉस करने से हम दांत के बीच में जो उत्पन्न शुरुआती जो रोग होता है उसको हम कम कर सकते हैं। और अगर हम माउथ वॉश कर लें इसके साथ साथ तो और भी अच्छा रहेगा, because mouth wash एक केमिकल मेथड है इन्फेक्शन को कंट्रोल करने का। जैसा कि दांत जो आ, को ब्रश करना एक फिजिकल तरीका है सफाई करने का, वैसे ही माउथ वॉश एक केमिकल तरीका है दांत को सफाई करने का। और फ्लॉसिंग, क्योंकि दांत आ, हम, जो हमारा ब्रश है वो दांत के बीच में नहीं पहुंच पाता, तो वहाँ पे हमें फ्लॉसिंग करने की आवश्यकता भी पड़ती है। तो अगर हम इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं नियमित रूप से तो हम दांतों की बीमारियों से बच सकते हैं और दांतों के दर्द से भी बच सकते हैं।